दोस्तों, ALL INDIA LEVEL की एक परमानेंट गवर्नमेंट teachers recruitment का DETAILED NOTIFICATION बिल्कुल अभी अभी जारी किया गया है और ऑनलाइन इनके लिए आवेदन करना है और किसी भी राज्य से हो आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो क्वालिफिकेशन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग मांगी गई है वो आपके पास है तो आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ जो primary teacher की recruitment है उसमें बीएड प्लस ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं और female कैंडिडेट्स को अपर एज लिमिट में सीधा सीधा 10 साल की छूट दी जा रही है। हाँ जी दोस्तों, काफ़ी अच्छी recruitment है, कई सालों के बाद दोबारा से आई है। सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से इसके बारे में इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से teachers recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और देख लेते हैं इनका ऑफिशियल DETAILED NOTIFICATION जो आज संडे को सुबह सुबह जारी किया गया है। ये है दोस्तों ऑफिशियल DETAILED NOTIFICATION AEES की यहाँ बात हो रही है। शॉर्ट नोटिफिकेशन तो इस सप्ताह के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में भी आ गया था, DETAILED NOTIFICATION आज आया है। सबसे पहले पदों का विवरण देखेंगे, उसके बाद बाकी की जानकारी। pgt इंग्लिश की दो वैकेंसियां हैं, परमानेंट गवर्नमेंट recruitment है, मैं फिर से बता देता हूं। हिंदी की एक वैकेंसी है, मैथमेटिक्स की चार है, फिजिक्स की एक, केमिस्ट्री की एक, कंप्यूटर साइंस की चार, बायोलॉजी की दो वैकेंसियां हैं। जहां तक बात है tgt, tgt इंग्लिश की ग्यारह वैकेंसियां हैं, सोशल साइंस की चौदह वैकेंसी हैं, हिंदी संस्कृत की दस है, मैथ फिजिक्स की इक्कीस, केमिस्ट्री बायोलॉजी की सात, कंप्यूटर साइंस की दस, PET physical education teacher male की नौ, फिजिकल एजुकेशन टीचर female की सात, एआरटी आर्ट टीचर की सात और मराठी की पांच वैकेंसियां हैं। लाइब्रेरियन की आठ हैं, PRT सत्तर हैं, PRT म्यूजिक की पांच हैं, प्रेप मतलब NTT की छह वैकेंसियां, कुल दो सौ पांच पदों के लिए ये recruitment आई हुई है। AEES की तरफ से recruitment है और इसी नोटिफिकेशन में हम सबसे नीचे चलते हैं और मैं आपको वो लोकेशन दिखाता हूं जहां पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो इसका रिटन एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। ये देखिए दोस्तों, venue for CBT skill test for all post, यहाँ इन इन जगह पे आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। मुंबई में होगा, delhi में होगा, कोलकाता में, चेन्नई में, कोची में, गुवाहाटी में, अहमदाबाद में, इंदौर में, प्रयागराज में, हैदराबाद में, बेंगलुरु में और लखनऊ में। तो यहाँ यहाँ एग्जाम आपका कंडक्ट कराया जाएगा। और इसके स्कूल कहाँ कहाँ पे हैं, एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी के जो स्कूल्स हैं वो कहाँ कहाँ पे हैं। कुल पंद्रह अलग अलग लोकेशंस हैं, पंद्रह अलग अलग लोकेशंस पे तीस स्कूल या जूनियर कॉलेजेस हैं जिनके लिए ये recruitment आई हुई है। इंग्लिश मीडियम में ही यहाँ पढ़ाई होती है। ये देखिए, ये पंद्रह अलग अलग लोकेशंस प्लेसेस हैं। इन पंद्रह जगह पे कुल तीस स्कूल या जूनियर कॉलेज हैं, तो यहाँ ही आपको जॉब मिलेगी। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ये पूरी लिस्ट है। इन पंद्रह लोकेशन में से किसी एक लोकेशन पे आपको जॉब करनी होगी। ऑनलाइन आवेदन करना है।
पे मैट्रिक्स सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे हैं, सारे भत्ते भी उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ दिए जाएंगे। पदों का विवरण मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन pgt के लिए जो है वो देखिए, कंसर्न सब्जेक्ट में मास्टर्स डिग्री आपने कर रखी हो 50% अंकों के साथ और उसी के साथ साथ आपने बीएड कर रखी हो तो आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। कंसर्न सब्जेक्ट कौन से हैं ये देखिए दोस्तों, pgt इंग्लिश के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपने इंग्लिश में कर रखी हो, हिंदी के लिए हिंदी और संस्कृत, pgt मैथमेटिक्स के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स में आपने कर रखी हो, फिजिक्स के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपने फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिक्स या न्यूक्लियर फिजिक्स में कर रखी हो, pgt केमिस्ट्री के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपने केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री में कर रखी हो, pgt बायोलॉजी के लिए आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, ये देखिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपने बॉटनी में कर रखी हो या जूलॉजी में या लाइफ साइंस में या बायो साइंस या जेनेटिक्स या माइक्रोबायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी या मोलिकुलर बायोलॉजी में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ जैसे मैंने आपको बताया बीएड भी आपने कर रखी हो। pgt कंप्यूटर साइंस के लिए अलग से क्वालिफिकेशन है, बीएड नहीं मांगी जाती है pgt कंप्यूटर साइंस के लिए। तो एमएससी कंप्यूटर साइंस में या एमसीए आपने कर रखी हो कम से कम 50% अंकों के साथ, या बीई बीटेक कंप्यूटर साइंस या IT में आपने कर रखी है तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं pgt के लिए। जहां तक बात है tgt की, tgt के लिए आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो कंसर्न सब्जेक्ट में कम से कम 50% अंकों के साथ। कंसर्न सब्जेक्ट कौन से हैं, यहाँ ये लिस्ट दे दी गई है इनकी, ये भी आप देख सकते हैं। इंग्लिश के लिए इंग्लिश, सोशल साइंस के लिए देखिए graduation with any two of the following subject, history, geography, economics and political science, इनमें से किन्हीं दो सब्जेक्ट के साथ आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो, पर इनमें से हिस्ट्री या ज्योग्राफी एक सब्जेक्ट जरूर से जरूर हो, ये ध्यान रखिएगा। tgt हिंदी संस्कृत के लिए हिंदी और Sanskrit as an elective subject in graduation for all the 3 years. TGT mathematics physics के लिए mathematics and physics as a subject in graduation. TGT chemistry biology के लिए chemistry and any one of botany और zoology as a subject in graduation. Marathi के लिए Marathi as a subject in graduation in all the 3 years. और उसी के साथ साथ आपने बीएड कर रखा हो और CTET का पेपर 2 भी आपका क्लियर होना आवश्यक है। इसके बाद tgt आर्ट्स के लिए भी क्वालिफिकेशन वगैरह दी गई हैं, ये भी यहाँ देख सकते हैं। tgt कंप्यूटर साइंस के लिए बीएससी कंप्यूटर साइंस या बीएससी IT या बीसीए आपने कर रखा है 50% अंकों के साथ, तो आप आवेदन कर सकते हैं। या बीई बीटेक कंप्यूटर साइंस या IT में आपने कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। लाइब्रेरी के लिए बैचलर्स डिग्री लाइब्रेरी साइंस में आपके पास होनी चाहिए कम से कम 50% अंकों के साथ, या फिर diploma degree of minimum 1 year duration in library science with at least 50% marks in aggregate. PET male और female के लिए 3 year bachelor's degree in physical education 50% अंकों के साथ अगर आपने कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं।
Bachelor of Physical Education BPEd of at least one year duration और its equivalent from any National Council for Teacher Education recognise institution या यूनिवर्सिटी पचास प्रतिशत अंकों के साथ, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसी तरह से tgt आर्ट्स के लिए आपने बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स कर रखा हो या बैचलर्स ऑफ विजुअल आर्ट कर रखा हो इन पेंटिंग, ड्राइंग, स्कल्पचर या ग्राफिक डिजाइन में, या उसके समकक्ष कोई आपके पास डिग्री है कम से कम चार साल ड्यूरेशन की, तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं और ये पचास प्रतिशत अंकों के साथ आपके पास होनी चाहिए। इसके बाद असेंशियल क्वालिफिकेशन आ जाती है primary teacher की। टेन प्लस टू आपने कर रखी हो पचास प्रतिशत अंकों के साथ और उसी के साथ साथ डीएड आपने डीएड या जेबीटी आपने कर रखी हो तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। या आपने ग्रेजुएशन कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ और उसी के साथ साथ आपने बीएड कर रखी है तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ CTET का पेपर वन आपका क्लियर होना आवश्यक है, पर यह ध्यान रखिएगा जो ग्रेजुएशन प्लस बीएड के बेस पे आवेदन करते हैं तो सिलेक्शन के बाद उन्हें छह महीने का ब्रिज कोर्स करना होगा एलिमेंट्री एजुकेशन के द्वारा जो रिकॉग्नाइज्ड हो एनसीटीई से। इसके बाद primary teacher म्यूजिक के लिए, NTT के लिए टेन प्लस टू आपने कर रखी हो पचास प्रतिशत अंकों के साथ और उसी के साथ साथ आपने डिप्लोमा कर रखा हो, diploma in nursery teacher education या प्री स्कूल एजुकेशन या अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन प्रोग्राम, तो कम से कम दो साल का या फिर बीएड नर्सरी आपने कर रखी हो तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। Upper age limit and relaxation देखिए pgt के लिए अपर एज लिमिट चालीस साल है, female कैंडिडेट्स को अपर एज लिमिट में दस साल की छूट दी जा रही है, सीधा सीधा तो पचास साल हो गई है। For PGT post and librarian, for TGT post and librarian के लिए अपर एज लिमिट पैंतीस साल अनरिजर्व के लिए, वुमेन के लिए पैंतालीस साल। PRT अपर एज लिमिट तीस साल अनरिजर्व के लिए, female कैंडिडेट्स के लिए चालीस साल। age relaxation S C S T को पाँच साल का, ओबीसी एनसीएल को तीन साल का, वुमेन कैंडिडेट्स को दस साल का, एम्प्लॉइज इन सेंट्रल गवर्नमेंट को पाँच साल का, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी पंद्रह साल, ओबीसी पीडब्ल्यूडी ओबीसी एनसीएल तेरह साल और पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व दस साल। एक्स सर्विसमैन को भी अपर एज लिमिट में यह छूट दी जा रही है। कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन दी गई है, ये आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। दोस्तों ऑनलाइन आपको इनके लिए आवेदन करना है। आवेदन करने के बाद आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट जरूर से जरूर निकाल लें, क्योंकि स्किल टेस्ट जब आपका होगा तो उस समय वो आपको लेके जाना होगा, तो प्रिंट आउट जरूर से जरूर आप निकाल के रख लें। ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ चलते हैं जहां पे ये नोटिफिकेशन अवेलेबल है और वहीं पे लिंक दिया गया है ऑनलाइन आवेदन करने का, तो वो आप देख लीजिएगा। और सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह दिया गया है, मोड ऑफ सिलेक्शन है, सीबीटी आपका होगा और उसके बाद स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। सीबीटी की लोकेशंस मैंने आपको बता दी हैं, सिलेबस वगैरह दिया गया है, वो दूसरे वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराएंगे। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है तो इसको यहीं पे अब ख़त्म करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये ऑफिशियल वेबसाइट है A double E S dot G O V dot in. Official website पर recruitment के सेक्शन पे जैसे ही आप आएंगे तो ये recruitment नोटिस है, आप यहाँ क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी अलग-अलग परफॉर्मा वगैरह दिए गए हैं, आप यहाँ से ये देख सकते हैं। और यहीं पे आपको इनके लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। कल तेईस मई दो हज़ार से ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस इनका शुरू हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से हमने शेयर की है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप भी इसे लाइक और शेयर करें और इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।